स्वागत है आपका हमारे फिर से न्यू वीडियो में। आज जो हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं इस सीरीज का थर्ड क्वेश्चन करने जा रहे हैं, PREVIOUS YEAR QUESTION का accounting ratio वाले में थर्ड क्वेश्चन करने जा रहे हैं। देखो क्वेश्चन कह क्या रहा है, a company has earn gross profit of 25% on cost for the year ended 31 March 2017। Its gross profit was 5 lakh, equity share capital of the company was 10 lakh, reserve and surplus 2 lakh, long term loan 3 lakh and non and non current assets were 10 lakh. Compute working capital turnover ratio. देखो सबसे पहले आपको निकालना क्या है, इसमें working capital turnover ratio find out करना है। तो आपको पता होना चाहिए what is the formula of, क्या फॉर्मूला है वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो का। वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो का जो फॉर्मूला है वो है आपका revenue from operation upon working capital, जिसको आप बोलते हो net sales upon working capital. तो हम यहाँ पे फॉर्मूला लिखेंगे working capital ratio, working capital turnover ratio, working capital turnover ratio equal to revenue from operation, revenue from operation upon working capital, upon working capital. अब देखो हमारे पास फॉर्मूला तो आ गया वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो का, revenue from operation upon working capital. तो सबसे पहले हमें इसमें फाइंड आउट क्या करना पड़ेगा, revenue from operation find out करना पड़ेगा। तो हम revenue from operation find out कैसे करेंगे? देखो हमें ग्रॉस प्रॉफिट दे रखा है 25% ऑन कॉस्ट पे दे रखा है, ना ही हमें इसमें कॉस्ट के बारे में बता रखा है, ना ही हमें इसमें सेल्स के बारे में बता रखा है, बट ये बता रखा है कि ग्रॉस प्रॉफिट हमारे पास कितना है, 5 लाख है। तो हम क्या कर लेंगे, अगर मान लेते हैं if gross profit हमारे पास कितना है, 25 है, ठीक है, तो इसके हिसाब से जो हमारे पास रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन यानी कि net sales, revenue from operation हमारे पास कितना होगा, 125 होगा। तो इसके बिहाफ से हम निकाल लेंगे revenue from operation, revenue from, revenue from operation, revenue from operation equal to, देखो ग्रॉस प्रॉफिट कितना था हमारे पास, 5 लाख इंटू 125 अपॉन 25, तो हमारे पास कितना आ गया, 25 लाख के आ गया हमारे पास रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन हमारे पास 25 लाख आ चुका है। Then अब हम क्या फाइंड आउट करेंगे, अब हम फाइंड आउट करेंगे वर्किंग कैपिटल। देखो वर्किंग कैपिटल का नॉर्मल फॉर्मूला तो होता है current asset minus current liability, but यहाँ पे थोड़ा सा केस अलग है, तो इसके लिए हमें करना कैसे पड़ेगा। देखो हमारे पास क्या है, इक्विटी शेयर कैपिटल है, रिजर्व एंड सरप्लस है, और हमारे पास क्या है, लॉन्ग टर्म लोन है और नॉन करंट एसेट्स भी है। तो इसके बिहाफ से हमें निकालना पड़ेगा, क्योंकि ना हमारे पास यहाँ पर करंट एसेट्स है, ना हमारे पास यहाँ पे करंट लायबिलिटी है। तो इस केस में देखो हमें करना क्या होगा, हमें क्या करना होगा, equity share capital plus reserve and surplus plus long term loan plus long term loan minus कर देंगे इसमें हम नॉन करंट एसेट्स को क्या कर देंगे हम इसमें माइनस कर देंगे। तो हमारे पास कितना आ गया, टोटल हमारे पास है, हम्म, ten lakh plus two lakh plus three lakh, तो कितना हो गया, बारह तेरह पंद्रह, पंद्रह लाख माइनस हमारे पास नॉन करंट एसेट्स है दस लाख की, दस लाख तो कितना हो गया, माइनस करके कितना आ गया, फाइव लाख आ चुका है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, फॉर्मूले में रख देंगे। फॉर्मूला हमारे पास क्या है, फॉर्मूला है हमारे पास revenue from operation upon working capital. हमारे पास रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आ चुका है ट्वेंटी फाइव लाख, वर्किंग कैपिटल आ चुका है हमारे पास फाइव लाख, तो फॉर्मूले में रख देंगे twenty five lakh upon five lakh equal to पाँच जीरो पाँच जीरो काट दो, पाँच जा पच्चीस, यानी कि जो हमारे पास जो आंसर आया वो कितना आया, फाइव टाइम्स। जो हमारे पास वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो जो हमारे पास आ रहा है वो कितना आ रहा है, फाइव टाइम्स आ रहा है। अब यहाँ पे थोड़ा सा बच्चों को प्रॉब्लम आई होगी इस जगह पे, इस जगह पे बच्चों को थोड़ा सा सॉल्व करने में प्रॉब्लम आई है, तो इसका देसी तरीका भी बता दे रहा हूँ, वो तो फॉर्मूला मेथड था। सपोज कर मानते हैं हमारे पास कॉस्ट कितनी है, हमारे पास कॉस्ट कितनी थी, सौ थी, और तो हमारे पास जो ग्रॉस प्रॉफिट बताया गया था कितना था, बताया गया था पच्चीस परसेंट बताया गया था, तो उसके हिसाब से जो हमारा सेल्स होगा वो कितना हो गया, एक सौ पच्चीस हो गया। देखो देसी तरीका है, इसको करते कैसे। <clears throat> देखो अगर हमारे पास ग्रॉस प्रॉफिट पाँच लाख है, ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, पाँच लाख है, तो हमें निकालना क्या था, सेल्स निकालना था, नेट सेल्स निकालना था, यानी कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन निकालना था। तो इस केस में हम करेंगे क्या, हमें पता है ये पच्चीस कितने से, अगर हम क्या करें यहाँ पे पच्चीस को देखें कि इनके बीच में डिफरेंस कितना हो रहा है, फाइव ट्वेंटी फाइव, फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव। तो हम इस तरीके से कर सकते हैं कि अगर हमारा ग्रॉस प्रॉफिट है पाँच लाख तो हमारा सेल्स कितना होगा, पाँच लाख इंटू पाँच। तो ये हमारा देसी तरीका है क्वेश्चन को सॉल्व करने का। क्वेश्चन टफ बनाया जाता है लेकिन उसको अलग अलग तरीके से सोचोगे तो क्वेश्चन हमारा इजीली सॉल्व हो जाएगा। ये कैसे, कौन सा तरीका है? देसी तरीका है इसको सॉल्व करने का, ठीक है। देखो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करें, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम आने वाले हैं। और जो मैंने जो सीरीज़ लगा रखी, कौन सी सीरीज़ है आपकी? PREVIOUS YEAR QUESTION है आपके, जितने भी अकाउंट्स में जो भी हैं PREVIOUS YEAR QUESTION हैं, ये आपको बेनिफिट देंगे। मिलते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.